दोस्तों आप सभी का हमारे इस YouTube channel पे स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कंपेयर करेंगे डेफी के grevty tws को dizo के go pods tws से। अब दोस्तों इन दोनों ही tws को आज हम कंपेयर करेंगे और देखेंगे कि दोनों tws में कौन सा है ज़्यादा बेहतर और कौन अपने प्राइस को जस्टिफाई करता है। अब दोस्तों ये दोनों ही जो tws है अभी मेरे पास है तो नहीं, लेकिन दोस्तों इनके स्पेसिफिकेशन के हिसाब से इन दोनों को कंपेयर करेंगे और इनके स्पेक्स के हिसाब से हम ये आपको ज़रूर बता सकते हैं कि इन दोनों में से कौन सा ज़्यादा बेहतर है और कौन सा आप परचेस कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ते और आपको बताते हैं। तो जो dizo का go pods tws है इसकी जो प्राइस है वो आपको सोलह सौ रुपये देखने को मिल जाती है। वहीं जो डेफी का grevty tws है ये आपको एक हज़ार रुपये में देखने को मिल जाता है। यानी दोस्तों प्राइस में काफ़ी बड़ा अंतर देखने को मिल जाता है, क्योंकि जो dizo का go pods है ये आपको छः सौ रुपये ज़्यादा महंगा देखने को मिल जाता है। अब आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं स्पेक्स की। तो जो dizo का go pods tws है यहाँ पे आपको ब्लूटूथ ब्लूटूथ का जो वर्जन है वो फाइव का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं जो डेफी का tws है यहाँ पे आपको ब्लूटूथ ब्लूटूथ का जो वर्जन है वो फाइव पॉइंट वन का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। दोस्तों रेंज दोनों में ही आपको दस मीटर की देखने को मिल जाती है, लेकिन दोस्तों जो डेफी है यहाँ पे आपको ब्लूटूथ का वर्जन फाइव पॉइंट वन का सपोर्ट को देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पे ज़्यादा बेहतर है। और दोस्तों बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, लेकिन दोस्तों जो ब्लूटूथ का वर्जन फाइव पॉइंट वन है ये ज़्यादा लेटेस्ट है, तो इसलिए यहाँ पे आपको कनेक्टिविटी की जो इशू है वो बिल्कुल कम होने वाली है, तो ज़्यादा बेहतर है आपको डिफी में ब्लूटूथ कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती है। अब दोस्तों इन दोनों ही जो tws है इन दोनों में ही आपको टच का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। यहाँ पे कोई भी बटन का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। जैसा कि जो डेफी है इसकी जो प्राइस है वो कम रखी गई है, तो यहाँ पे ऐसा नहीं किया गया है कि कॉस्ट कटिंग करने के लिए यहाँ पे आपको बटन का सपोर्ट दिया जाए। दोस्तों दोनों ही जो tws है यहाँ पे आपको टच स्क्रीन का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, यानी यहाँ पे आप टच करके आप अपना काम कर सकते हैं। ये आगे बढ़ते और बात कर लेते हैं कि कितने घंटे का आपको प्लेबैक टाइम मिलता है। तो जो dizo का go pods है यहाँ पे आपको 20 घंटे का प्लेबैक का टाइम देखने को मिल जाता है। वहीं जो डेफी का grevty tws है यहाँ पे आपको 16 घंटे का प्लेबैक का टाइम देखने को मिल जाता है। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं ड्राइवर्स की। तो जो dizo का go pods है यहाँ पे आपको 10 एम एम का ड्राइवर देखने को मिल जाता है। वहीं जो डेफी का grevty tws है यहाँ पे भी आपको 10 एम एम का ड्राइवर देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों अगर ड्राइवर की बात करते हैं तो दोनों में आपको लगभग दोनों में ही बिल्कुल एग्जैक्टली सेम देखने को मिल जाता है। और दोस्तों ये जो टेन एम एम वाले ड्राइवर होते हैं यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन साउंड क्वालिटी देखने को मिल जाती है। तो अगर आप कभी भी tws purchase करने जाते हैं तो आप टेन एम एम वाले मिनिमम इसका आप देख के ड्राइवर ही लें, मतलब टेन एम एम से कम वाले ड्राइवर वाले tws आप बिल्कुल भी परचेस मत करिए, क्योंकि दोस्तों उनकी जो साउंड क्वालिटी होती है वो इतनी अच्छी नहीं होती है। अब आगे बढ़ते हैं तो जो dizo का go pods है यहाँ पे आपको एक सौ दस एम एम का लो लेटेंसी का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। यानी दोस्तों अगर आप गेमिंग वगैरह करते हैं, गेमिंग मोड आपको देखने को मिल जाता है तो यहाँ पे आपको काफ़ी बेहतरीन, जैसे अक्सर होता है कि अगर आप गेमिंग करते हैं तो यहाँ पे आपको जो आवाज़ होती है वो थोड़ी सी स्लो आती है, तो यहाँ पे ये इशू आपको बिल्कुल नहीं होने वाला है dizo के go pods में, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपको एक सौ दस एम एम का लो लेटेंसी का सपोर्ट देखने को मिल जाता तो यहाँ पे जो ये इशू होता था ये आपको कम देखने को मिलने वाला है। वहीं जो डेफी का ग्रेविटी कंट्रोल टी डब्ल्यू से यहाँ पे आपको सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। आगे बढ़ते तो बात कर लेते हैं dizo के go pods में आपको नॉइज़ कैंसिलेशन का सपोर्ट मिल जाता है, लेकिन ये जो नॉइज़ कैंसिलेशन है केवल ये कॉलिंग के लिए ही काम करेगा, जबकि डेफी के grevity tws में आपको कोई भी नॉइज़ कैंसिलेशन का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। अब दोस्तों डीजी dizo के go pods में आपको आई पी एक्स फोर का वाटर रेजिस्टेंस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पे आपको वाटर रेजिस्टेंस भी देखने को मिल जाता है, लेकिन दोस्तों डेफी का grevty tws है यहाँ पे आपको स्वेट रेजिस्टेंस देखने को मिल जाते हैं। अगर आपको थोड़े बहुत छींटे पड़ते हैं या पसीने वगैरह से आपको नुकसान नहीं होने वाला है। दोस्तों अगर फाइनली बात करें तो दोनों से ज़्यादा कौन बेहतर है, तो दोस्तों क्योंकि जो dizo का go pods है यहाँ पे इसकी जो प्राइस है थोड़ी सी ज़्यादा छः सौ रुपये ज़्यादा है। दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ ज़्यादा फीचर्स मिल जाते हैं, जैसा कि यहाँ पे आपको गेमिंग मोड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और वाटर रेजिस्टेंस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, और यहाँ पे आपको थोड़ा सा प्ले प्लेबैक टाइम भी मिल ज़्यादा मिल जाता है जो कि बीस घंटे का। लेकिन दोस्तों अगर आपका प्राइस मतलब आपका जो रेंज है वो कम है, आप थोड़ा सा सस्ते वाले लेना चाहते हो तो सस्ते में अच्छी क्वालिटी डेफी भी अच्छी चीज़ आपको प्रोवाइड करा रहा है। यहाँ पे केवल आपको गेमिंग मोड का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है और यहाँ पे आपको वाटर रेजिस्टेंस ना मिलके आपको स्वेट रेजिस्टेंस देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों आज का कंपैरिजन यहीं तक था। दोस्तों अगर आपको हमारे कंपैरिजन अच्छा लगा हो दोस्तों आप हमारे वीडियो को लाइक जरूर करें। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि दोस्तों इसी तरह की वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे। Thank you, thank you for watching.